ओम श्यान्ती आज है 3 सितंबर 2021 की साकार मुरली आए सुनते हैं बाबा के महवाक्यों को मीठे बच्चे आपस में एक दो को बाब की याद में रहने का इशारा देते सावधान करते उन्नती को पाते रहो प्रेश्न बाब समान नौलेजफुल बनने वाले बच्चे के चुईवन की मुख्यधारना सुनाओ उत्तर वह सदैव मुस्कुराते रहते कभी भी किसी बात में उन्हें रोना नहीं आ सकता कुछ भी होता है नथिंग न्यू ऐसे जो अभी नौलेजफुल अर्थात रोना प्रोफ बनते हैं कभी किसी बात में अशान्त नहीं होते उन्हें ही स्वर्ग की बादशाही मिलती है जिन रोया तिन खोया रोने वाले अपना बद गवाते हैं गीत तुम्हें पाके हमने ओम शान्ती मीठे मीठे बच्चों ने अपना ही गाया हुआ गीत सुना बच्चे जानते हैं हम बेहद के बाब के सामने बैठे हैं तो बच्चे कहते हैं बाबा आपसे जो विश्य की बादशाही पाई थी वहाँ अब फिर से पा रहे हैं सत्युग में तो ऐसे नहीं पाएंगे यहाँ संगम युग पर ही तुम गा सकते हो घर में बैठे अथवा नौकरे करते हुए तुम चानते हो कि हम बेहद के बाब से बेहद का वर्षा फिर से ले रहे हैं सेंटर्स पर भी सावधाने मिलती है कि बाब को याद करो और हम विश्य के मालिक बन रहे हैं यहाँ याद रखो कोई नई बात नहीं है हम कल्प कल्प बाब से विश्य की बादशाही लेते हैं नया कोई सुनेगा तो समझेगा यहाँ इनको ब्रम्हा को शिबाबा कहते है अब वह तो है निराकार आत्माओं का बाप आत्मा निराकार है तो परमात्मा बाप भी निराकार है आत्मा को निराकार तब तक कहेंगे जब तक साकारी रूप नहीं लिया है तो बच्चे जान गए हैं कि हम बेहद के बाप से यह नौलेज सुन रहे हैं रुहानी टीचर पढ़ा रहे हैं एक दो को सावधानी देने के लिए पहले यह रुहानी सावधानी मिलती है बेहद के बाप की याद में ही सब रहते हैं और इशारा देते हैं बाप की याद में रहो और कहीं बुद्धी नहीं जानी चाहिए, इसलिए कहा जाता है आत्म अभिमानी भव और बाप को याद करो, वह है पतित पावन बाप, अब वह सम्मुक बैठ कहते हैं मुझे याद करो, कितनी सहज युकती है, मन मनाभव अक्षर भी है, परंतु जब कोई समझे, याद की यात्रा सिखलाने वाला एक ही बाप है, तुम बैच्चे ही जानते हो, हम रुहानी यात्रा पर हैं, वह है रिस्मानी यात्रा, अब हम रिस्मानी यात्री नहीं हैं, हम हैं रुहानी यात्री, इस याद से ही विकर्म विनाश होंगे, तुम विकर्माज जीत बन जाएंगे और कोई उपाई नहीं है जो तुम विकर्माजीत बनो एक है विकर्माजीत समवत दूसरा है विकर्म समवत फिर विकर्म शुरू होते हैं रावन राज्य शुरू हुआ और विकार शुरू हुए अब तुम विकर्माजीत बनने का पुरिशार्थ कर रहे ह वहाँ कोई विकर्म होता नहीं, वहाँ रावन ही नहीं, दुनिया में यह कोई नहीं जानते, तुम बाप द्वारा सब कुछ जान गए हो, बाप को ही नौलेज़ फुल कहा चाता है, तो बच्छों को ही नौलेज देंगे ना, गौड फादर का नाम भी चाहिए, नाम रूप करती है, उस परमपिता परमात्मा बाप को, आत्मा बाप की महमा करती है, वहाँ सुक्षानती का सागर है, बाप तो जरूर वर्सा ही देंगे बच्छों को, जो होकर जाते हैं, उनका यादगार बनाते हैं, एक शिबाबा ही है, जिनका गायन भी होता है, और पुजा भी हो बाप कब पुजारी बनते नहीं, वह सदैव पूज्य है, बाप कहते हैं मैं कभी पुजारी नहीं बनता, मैं पूजा जाता हूँ, पुजारी लोग मेरी पूजा करते हैं, सत्युग में तो मेरी पूजा नहीं करते हो, भक्ती मार्ग में मुझ पतित पावन बाप को याद कर पहले पहले अव्यविचारी भक्ति उस एक की ही होती है फिर व्यविचारी भक्ति हो जाती है ब्रम्हा सरस्वति को भी वह शिबाबा विश्य का मालिक बनाते हैं भक्ति का कितना विस्तार है बीच का कोई विस्तार नहीं है बाप कहते हैं मुझे याद करो और वर्से को विस्तार है ग्यान है बीज जब तुमको ग्यान मिलता है तो सद्गती को पाते हो तुमको कोई माथा नहीं मारना पड़ता ग्यान और भक्ति है ना सत्युग तरेता में भक्ति का जाड होता नहीं आधा कल्प यह भक्ति का जाड चलता है सब धर्म वालों की अपनी अपनी र गर्षम रिवाज है भक्ति तो कितनी बड़ी है ज्यान तो सब के लिए एक है बस मन मनावव अर्फ बाप को याद करो बाप को याद करेंगे तो वर्सा जरूर याद आएगा वर्से का विस्तार हो जाता है ना वहां होती है हद की जैदाद यहां तुमको बेहद की जैदाद याद पड़ती है बेहद का बाप आकर बेहद का वर्सा भारतवासियों को देती हैं जन्म भी उनका यहां ही गाया चाहता है यहां इस ड्रामा में अनादी नोंध है जैसे भगवान ओंचते ओंच है वैसे भारत आना कहते हैं हे गौड फादर हमको अपने घर ले चलो भारत के उपर सबका लव है बाप भी भारत में ही आते हैं अभी तो मेहनत कर रहे हो गोपी वल्लब के गोप गोपियां तुम हो सत्योग में गोप गोपियों की बात नहीं रहती वहां तो काइदे नुसार राज्चाई चलती है चरित्र क्रिशन के हैं नहीं चरित्र एक बाप के हैं उनका चरित्र कितना बड़ा है सारी पत्त स्रिस्टी को पावन बनाते हैं यह कितनी चतुराई है इस समेस मनुश्य मात्र अजामिल जैसे पापी हैं मनुश्य समझते हैं यह साधु गादी स्रिस्टाचारी है बाप कहते हैं इन्हों का भी उद्धार मुझे करना है जैसे तुम actors हो बाप भी actor है ना तुम 84 जनमले पार्ट बचाते हो वहाँ भी creator, director, मुख्य, actor है करन करावनहार है ना क्या करते हैं पतीतों को पावन बनाते हैं बाप कहते हैं तुम मुझे बुलाते हो आकर के हमें पावन बनाओ मैं भी इस पार्ट में बांधा हुआ हूँ ऐसे कोई कहना सके यहाँ क्यों बना कब बना यहाँ तो अनादी बना बनाया ड्रामा है इनका आदीमध्य अंत है नहीं प्रले होती नहीं आत्मा अविनाशी है कभी विनाश नहीं हो सकती इनको पार्ट भी अविनाशी मिला हुआ है यहाँ बेहद का ड्रामा है ना नट्शल में बाप बैट समझाते हैं यहाँ ड्रामा का पार्ट कैसे चलता है बाकी ऐसे नहीं परमात्मा है तो मुर्दे को चिंदा कर सकते हैं यहाँ अंदशरधा की रिध्धी सिद्धी की बाते यहाँ नहीं है मुझे तो पुकारते ही हैं कि हे पतत पावन आओ आकर हमको पतत से पावन बनाओ सो तो बरोबर आते हैं गीता सर्वशास्त्र मैशीरो मनी है भगवान ने ही गीता सुनाई है अच्छा सहज राजियों कब सिखाया यहाँ भी तुम चानते हो बाप आते ही हैं कल्प की संगम युग पर जबकी आकर पावन दुनिया नई राजधानी स्थापन करते हैं सत्युग में तो नहीं स्थापन करेंगे न वहाँ तो है ही पावन दुनिया कल्प के संगम युग में ही कुम्ब का मेला लगता है वह कुम्ब का मेला बारा वर्ष बाद लगता है यहां बड़ा कुम्ब का मेला पांच हजार वर्ष बाद लगता है यहां है आत्माओं और परमात्मा का मेला जबकि परमपिता परमात्मा आकर सबात्माओं को पावन बना कर ले चाते हैं खल्प की आयू लंबी करने से ही मनुश्य मूझ गए हैं अभी तुम समझते हो तुम्हारी मैगजीन जो निकलती है उनको भी तुम बच्चे समझ सकेंगे और कोई नहीं समझ सकेंगे बाप ने कहा लिख दो जो कुछ हुआ पांच हजार वर्ष पहले मिसल नथिंग न्यू जो पांच हजार वर्ष पहले हुआ था वही अब रिफीट होता है किसको भी यह समझना हो तो आकर समझे ऐसे ऐसे युक्तियां रखनी चाहिए हम अकबारों में क्या डाले यहां भी तुम लिख सकते हो यहां महाबारत लड़ाई कैसे पावन दुनिया का गेट खोलती है सत्यों के सापना कल्प पहले मिसल कैसे होती है कैसे देवी देवताओं की राजधानी स्थापन हो रही है आकर समझो गौड फादर से बर्थराइट लेना हो तो आकर किलो ऐसे ऐसे विचार सागर मंधन करना चाहिए वो लोग स्टोरी आदे बनाते हैं वहाबी ड्रामा में नोध है जो पाड बजाती है व्यास ने भी ड्रामा प्लैन अनुसार शासरादी बनाए है पाड ही ऐसा मिला हुआ है अभी तुम ड्रामा को समझ कए हो फिर वही ड्रामा रिपीट होगा अभी तुम आए हो फिर से ग्यान सुनते हो तुम जानते हो फिर से यहां लक्षमी नारायन का राच्य होगा बाकी सब धर्म खलास हो जाएंगे अभी तुम नॉलिजफुल बन रहे हो बाबा तुमको आप समा नॉलिजफुल बनाते हैं तुम जानते हो आधा कल्ब हम पेस्फुल रहेंगे कोई प्रकार की अशानती नहीं रहेगी वहां बच्चे आदी कभी रोते नहीं सदैव मुस्कुराते रहेंगे यहां भी तुमको रोना नहीं है गायन भी है अम्मा मरे तो भी हल्वा खाओ जिन रोया तिन खोया पद भी भ्रस्ट हो जाएगा तुमको पतियों का पति मिला है जो स्वर्ग की बादशाही देते हैं वहां तो कभी मरता भी नहीं फिर रोने की क्या दरकार है जो रोने प्रूफ बनते हैं वही बादशाही लेते हैं बाकी तो प्रजा में चली जाएंगे बाबा से अगर कोई पूछे इस हालत में हम क्या बनेंगे तो बाबा बता देंगे बच्चों को पिछाडी में सब सक्षतकार होगा जैसे स्कूल में सबी को मालूम पढ़ जाता है न रोत्रमाला कौन सी बनती है वहां पिछाडी में तुमको मालूम पढ़ जाएगा जब पिछाडी के दिन होते हैं तो बहुत पुरिशार्थ करते हैं समझते हैं हम फलानी सब्चेक्ट में नापास होंगे तुमको भी मालूम बढ़ जाएगा बहुत कहते हैं हमारा बच्चों में मोह है वह तो निकानना ही होगा मोह रखना है एक में बाकी टरस्टी होकर संभालना है कहते भी है ना यहाँ सबे कुछ बाप ने दिया है तो फिर टरस्टी होकर चलो ममत तो निकाल दो बाप खुद आकर कहते हैं इनसे ममत तो निकाल दो समझो यहाँ सब उनका है उनकी मत पर ही चलो उनके कार्य में ही लग जाओ अविनाशी ग्यान रतन का दान करते रहो यहां कन्याओं के लिए बाप के पास अब से जासी रिगाड है कन्या करम बंधन से फ्री रहती है बच्चों को तो लौकिक बाप के वर्से का नशा रहता है कन्या लौकिक बाप का वर्सा नहीं पाती है यहां इस बाप के पास मेल फिमेल का भेद नहीं बाप आत्माओं को बैठ समझाते हैं तुम चानते हो हम सब ब्रदस हैं बाप से वर्सा ले रहे हैं आत्मा पढ़ती है बाप से वर्सा लेती है चितना जास्ती वर्सा लेंगे उतना उचपद पाएंगे बाबा आकर सब बाते समझाते हैं शिर बाबा है निराकार उनके पूज़ा भी करते हैं सो मनात का मंदिर बनाया है यहाँ अभी तुम चांते हो शिर बाबा ने आकर क्या किया कि उनका यादगार मंदिर बनाया है यहाँ भी तुम समस्ते हो कल्प कल्प ऐसा ही होगा ड्रामा में नूद है सो रिपीट हो रहा है बाप को आना ही है पुरानी दुनिया का विनाश होना है कोई अफसोस की बात नहीं यहाँ खुने नाहिक खेल है नाहिक सबका खून होगा नहीं तो कोई किसका खून करे तो उनको फांसी की सजा मिल जाए अब किसको पकड़े यहाँ तो नैच्रल कैलमिटेज आनी ही है विनाश तो होना ही है अमर लोग मृत्यू लोग के अर्थ को भी कोई नहीं जानते है तुम चानते हो आज हम रित्यू लोग में है कल हम अमर लोग में होंगे इसलिए हम पढ़ते है मनुश्य तो घोरन धियारे में है तुम ग्यान अमरित पिलाते हो हाँ हाँ कर फिर सोचाते हैं नींद में सुनते भी हैं बेहत का बाप वर्सा दे रहे हैं यहाँ वही महाभारत की लडाई है जिससे स्वर्ग के गेट खुलते हैं लिखते भी हैं बहुत अच्छा है यहाँ ग्यान कोई दे नहीं सकते हम मानते हैं बस खुद कुछ भी ग्यान उठाते नहीं फिर सोचाते हैं इसको कहा जाता है कुम्ब करण तुम कह सकते हो कि लिखकर तो देते हो प्रन्तु ऐसे नहीं फिर जाओ तो घर में जाकर सोचाओ कुम्ब करण के चित्र के आगे ले जाना चाहे इस मुआफिक सो मत जाना समझाने की बड़ी युक्ती चाहे ना बाबा कहते हैं बच्चे अपनी दुकानों में भी मुख्य मुख्य चित्र रखो जो कोई आए उस पर समझाओ वह भी सौधा कराओ यह भी सच्चा सौधा है इससे तुम बहुतों का कल्यान कर सकते हो इसमें लज्जा की तो कोई बात ही नहीं कोई कहते हैं बीके बने हो ब प्रचापिता ब्रह्मा के कुमार कुमारी तो तुम भी हो ना, बाप नई स्रिस्टी रच रहे हैं, पुरानी को आग लग रही है, तुम भी जब तक बीके ना बनो तब तक स्वर्ग में जाना सको, ऐसे ऐसे दुकानों में सर्विस करो तो कितनी बेहद की सर्विस हो जाएग करना है बाप कहते हैं अब कोई देहधारी को याद नहीं करो शिबाबा को याद करो जिससे वर्सा मिलता है मनुश्य तो बिचारे मुझे हुए हैं बताना है डिटी वर्ल्ड सावरंटी पाना है नर से नारायन बनना है तो आकर बनो अच्छा मीठे मीठे सिकील दे बच्छों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मार्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्छों को नमस्ते हम रुहानी बच्छों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मार्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार एक बाप में ही शुद सच्चा मोह रखना है उसे ही याद करना है देह धारियों से ममत तो निकाल देना है टरस्टी होकर संभालना है विकर्मा जीत बढ़ना है इसलिए करमेंद्रियों से कोई भी विकर्म ना हो इसका बहुत बहुत ध्यान रखना है वर्दान, साक्षीपन की सीच द्वारा परिशानी शब्द को समाप्त करने वाले मास्टर तरिकाल तरशी भव इस ड्रामा में जो कुछ भी होता है उसमें कल्यान भरा हुआ है क्यों, क्या का क्वेशन समजदार के अंदर उठ नहीं सकता नुकसान में भी कल्यान समाया हुआ है बाप का साथ और हाथ है, तो अकल्यान हो नहीं सकता ऐसे शान की सीट पर रहो तो कभी परिशान नहीं हो सकते साक्षी बन की शीट परिशानी शब्द को खतम कर देती है इसलिए तरिकाल दर्शी बन प्रतिग्या करो कि ना परिशान होंगे ना परिशान करेंगे श्लोगन अपनी सर्वकरमेंद्रियों को ओर्डर प्रमान चलाना ही स्वराच अधिकारी बंड़ना है अपनी सर्वकरमिंद्रियों को ओर्डर प्रमान चलाना ही सुराज अधिकारी बढ़ना है शुक्रिया बाबा शुक्रिया रोज मुरली सुनने के लिए आप शिप बाबा मुरली मदवन चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ताकि डेली शिप बाबा मुरली आपके पास सबसे पहले पहुंचे ओम शान्ती